कहते हैं हुनर और सफलता की कोई उम्र नहीं होती और इसी कहावत को सच करके दिखाया है प्रयागराज की सात साल की अनुप्रिया यादव ने। हमारे ठीक पीछे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर चेस की टेबल है और दो खिलाड़ी आपको नज़र आ रहे होंगे। एक का नाम है प्रिया यादव, जिसकी उम्र है लगभग पंद्रह साल, और एक है अनुप्रिया यादव, जो बेहद ख़ास हैं। और ख़ास वो इसलिए हैं क्योंकि अगर हम बात करें चेस फेडरेशन की रैंकिंग में तो ये अंडर सेवन गर्ल्स में रैंक वन होल्ड करा है इन्होंने। मतलब कि ये विश्व की पहले नंबर की खिलाड़ी हैं अंडर सेवन में, और इन्होंने ये कीर्तिमान जो है ये कुछ दिन पहले ही जो है इनको मिला है। और आप देख सकते हैं कि सामने जो है आपको ये दो ट्रॉफियाँ जो है वो नज़र आ रही होगी। हालांकि दोनों जो बहनें हैं वो दोनों ही बहनें खिलाड़ी हैं और सात साल की बेहद कम उम्र में अनुप्रिया को चेस का की पूरी नॉलेज है और पूरे विश्व में ये रैंकिंग वन है, ये एक बड़ी बात है। अगर हम बात करें सबसे पहले अनुप्रिया से, क्योंकि इस उम्र की अगर बात करें तो बच्चे जो हैं वो ज़्यादातर गुड्डा गुड़िया के साथ खेलते हैं या फिर उनके शौक़ जो होते हैं वो डांस के होते हैं, सिंगिंग के होते हैं, लेकिन अनुप्रिया का जो शौक़ है वो बिल्कुल बेहद अलग है और वो चेस का है। अनुप्रिया, कहाँ से ये आपकी सोच आई और अब आप विश्व की रैंक वन है, क्या कहना चाहती हैं, कितनी मेहनत की है?
मतलब सबसे पहले मम्मी ने सीखा मेरे लिए प्रिया दीदी से, तो उस फिर मम्मी ने मुझको सिखाया थोड़ा थोड़ा। फिर उसके बाद मैंने पापा से सीखना शुरू किया। पापा को भी जब हराने लगी तो दीदी ने मुझको सिखाया, और जब दीदी ने सिखाया तो फिर जो दीदी सिखाई मैंने उसको जल्दी से जल्दी कैच कर लिया। और आज जो हो रहा है वो मैं दुनिया का सबसे अच्छा डे है।
अच्छा, क्या बनना चाहती हैं और बड़े जब आप होगे तो क्या सपना है, ड्रीम क्या है आपका?
मेरी मम्मी का भी सपना यही है, मेरी दीदी का भी सपना नहीं है यही है, मेरे पापा का भी सपना यही है, और मैं पूरे स्कूल का भी सपना यही है कि मैं बड़े होकर ग्रैंड मास्टर बनूं।
अच्छा, कितने घंटों की ये पूरी मेहनत होती थी, क्योंकि बहुत इसमें आपको प्रैक्टिस चाहिए?
हाँ, तो फिर इसको तो रात को ही करना पड़ता था, क्योंकि सुबह जब अपने कंट्री में सुबह होती थी तो दूसरे कंट्री में रात होती थी, तो इसलिए अच्छे प्लेयर्स मिलते नहीं थे। पर जब दूसरे का जब अपनी कंट्री में रात होती थी तो दूसरे के कंट्री में सुबह होती तो थी, तो फिर इसलिए रात भर एक या दो या बारह बजे बैठ के प्रैक्टिस करना पड़ता था।
अच्छा लग रहा है अब?
अब तो बहुत अच्छा लग रहा है।
अच्छा, स्कूल से भी आपको बहुत सारे गिफ्ट्स मिले हैं, तो कितना अच्छा लग रहा है?
हाँ,
आपकी टीचर्स भी दे रहे हैं, प्रिंसिपल ने भी दिया, कितना अच्छा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है।
अब आप दीदी को हराएंगी?
हरा तो तभी सकूँगी जब दीदी मुझ मुझसे हल्का हल्का हारने लगेगी तभी।
अच्छा, दीदी हारती नहीं है? अच्छा, तो बिल्कुल, तो आप देख सकते हैं ये अनुप्रिया है तो बेहद मासूम है और उसी के ठीक सामने आप प्रिया को देख सकते हैं कि वो भी जो है ट्रॉफी जो है वो भी जीती है। हालांकि जो प्रिया की उम्र है वो पंद्रह साल है, लेकिन अनुप्रिया सात साल की हैं और उन्होंने विश्व कीर्तिमान जो है वो अपने नाम दर्ज किया है। हम सबसे पहले इनकी माँ से भी बात करेंगे। कितनी खुशी आपको हो रही है, क्योंकि दोनों बेटियां हैं और उसके बाद दोनों ही बेटियां जो हैं शतरंज की एक माहिर अब खिलाड़ी होती जा रही हैं। एक ने तो नया कीर्तिमान भी अपने नाम दर्ज कर लिया है, क्या कहना चाहती हैं?
जी सर, इससे बड़ी तो खुशी एक माता के लिए हो ही नहीं सकती है कि दो दो बेटियां हों और दोनों बेटियां मतलब चेस में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस कर रही हैं। और अनुप्रिया की तो जो रैंकिंग आई है, मतलब मैंने तो सोचा दो चार दिन पहले तक हमें कुछ नहीं इसके बारे में पता था या एक उम्मीद भी नहीं थी कि मतलब इतना अच्छा इसकी रैंकिंग आते ही इस तरह का तहलका मच जाएगा और हमारी ज़िंदगी मतलब जो कहते हैं ना कि एक रातों रात बदल जाना, मतलब इतने फ़ोन कॉल्स, इतने न्यूज़ वाले, मीडिया वाले सारे आ रहे हैं और मतलब बहुत ही खुशी हो रही है, जैसे लग रहा है कि हमने दुनिया जीत ली है। और
अच्छा, ये बचपन में हालांकि बहुत ज़्यादा ये लोग का होता था कि जिसमें कि लोग जो हैं गुड्डे गुड़ियों के साथ खेलते हैं या उनके शौक़ कुछ अलग होते थे। प्रिया और अनुप्रिया का शौक़ सिर्फ चेस था?
आ, नहीं, बचपन में खेलते थे, लेकिन ये थोड़ा कुछ दोनों बच्चे ही मेरे थोड़े अलग टैलेंटेड टाइप के मुझे दिखे और इनके टैलेंटेड को पहचानने के लिए कि इनका आ, मतलब ऐसा नहीं था कि हमने कुछ थोपा इनके ऊपर, मतलब एक एक्सपेरिमेंट भी हमें करना पड़ा कुछ सालों तक कि इनका इंटरेस्ट क्या है, क्योंकि मैं जहाँ तक समझती हूँ कि बच्चे उस फील्ड में ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं जिस फील्ड में उनका इंटरेस्ट हो।
हम्म। हम्म।
तो मैंने दोनों के लिए एक्सपेरिमेंट किया है और मुझे जब समझ आया, प्रिया के लिए समझ आ गया था कि उसे चेस में ही जाना है, तो तब से हमने प्रिया के पीछे मतलब जो भी हमारी जिस तरीके से भी हम आगे बढ़ा सकते थे प्रिया को, कभी हमने पीछे मुड़ करके नहीं देखा, उसको आगे ही बढ़ाते गए।
हम्म। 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 हम्म।
और उसके बाद जब अनुप्रिया, तो अनुप्रिया तो मतलब बाय बर्थ ही जिसको कह सकते हैं कि मल्टी टैलेंटेड।
हम्म। तो शमिता, आपने यहाँ पर ऑनर भी किया हुआ है, क्या कहना चाहती हैं, कितना अच्छा लग रहा है ये?
मुझे बहुत खुश लगा कि प्रिया एक वर्ल्ड नंबर में आई है और ये स्कूल के लिए बहुत बड़ा गर्व की बात है कि हमारी बच्ची बहुत एक नंबर में आई है। तो एक सबके लिए एक प्रेरणादायक है। तो मैं स्कूल के तरफ से मैं पूरा इसको सहयोग दूँगी, उसको स्कॉलरशिप दूँगी ताकि वो आगे बढ़े और बाकी वालों को भी वो मोटिवेट करें। और एक लड़की होने के नाते ये एक बड़ा प्रेरणादायक बनी, यही मेरा बहुत खुश है और बाकी बच्चे भी उनसे सीखे।
सारी जो चीज़ें हैं वो स्कूल प्रशासन के द्वारा दी जाएगी, हालांकि स्कॉलरशिप भी देने की बात कही गई है। अब देखना ये होगा कि जब अनुप्रिया आगे बढ़ती हैं तो क्या इनका जो रैंकिंग है उसमें कुछ बदलाव होता है कि नहीं, लेकिन फ़िलहाल वो अब विश्व की पहले पायदान की खिलाड़ी बन गई हैं। अब देखना दिलचस्प होगा कि दोनों बहनें जिस तरीके से शतरंज खेल रही हैं उसमें आगे कौन निकलता है। वीडियो जर्नलिस्ट रंजित उपाध्याय के साथ सैयद आखिर पंजाब केसरी टीवी, प्रयागराज।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।